बहुत अच्छा लगता है आपसे बात करके। पिछली बार भी आपने ऐसा ही भरोसा जताया था, मुझे याद है markets पे, और देखिए markets रुकने का नाम भी नहीं ले रहे हैं। पर दिनशॉ सर, हमने आपसे कुछ एक सेक्टर्स के बारे में भी समझा था जहाँ पे आपका पॉजिटिव नज़रिया था। उसमें से मुझे याद है कि जो new-age tech कंपनीज थी हाल फिलहाल उसमें आपने कुछ स्टेक भी बढ़ाया था, आ, वो भी हमारे दर्शकों को थोड़ा बेनिफिट हुआ था। पर अब देखिए दिनशॉ सर, इतनी तेज़ी के बाद थोड़ी सी घबराहट भी होती है कि कौन से सेक्टर्स पे ध्यान लगाएं। ऐसे में बहुत सारे सेक्टर्स ऑल टाइम हाई पे हैं। आप ऑटो इंडेक्स ले लीजिए, बाकी ब्रॉडर मार्केट में भी पार्टिसिपेशन बहुत है। आपसे समझना चाहेंगे आपका व्यू कहाँ पर अभी पॉजिटिव है और कहाँ पे और भी री रेटिंग आने वाले टाइम में संभव है।
बहुत है। हमें हमें ऑल द टाइम हमने ये बोला हुआ है कि आप फाइनेंशियल सर्विसेज जो है, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज, वहां पे हमें लग रहा है कि अभी एक uh, नई सी तो मूव आ गया है उधर, नया मूव आ गया है। बिल्कुल आपने देखा भी है बैंक इंडेक्स काफी हद तक आ, आ तो खैर नमी है वहां पे, लेकिन हमें लग रहा है कि वो एक एरिया है जहां पे आपको ध्यान देना चाहिए। एक्चुअली अगर जो आप कंपोनेंट देखें बैंक इंडेक्स के, शायद दो या तीन ही स्टॉक हैं जो चले नहीं हैं, जो हैवी वेट थे, लेकिन अदरवाइज इंडेक्स ने बहुत बढ़िया किया है। और आप इंडेक्स को अगर परे रखें और दूसरे जो सर्विसेज कंपनीज हैं, जो नॉन लेंडर्स हैं, वो देखें तो उन्होंने तो बहुत ही बढ़िया किया है। इनफैक्ट हमारा जो सर्विसेज फंड है वहाँ पे हमारे नॉन नॉन लेंडर्स का काफी ज़्यादा वेट है हमारे पास, इसलिए हमें दिखता है वहाँ पे मूव्स। तो एक वो है। दूसरा जो हमने पहले बोला था जून जुलाई में ही जो हमने आइडेंटिफाई कर दिया था वो था आईटी। हमें लग रहा है कि यहाँ पे भी एक्चुअली एक एक नया दौर आ रहा है, इन द सेंस के यूएस में जो प्रॉब्लम थे वो सॉर्ट आउट हो रहे हैं। सारी ये IT company mainly US facing होती हैं, तो वहां पे भी आप सिलेक्टिवली आप अगर जो बेट लेना चाहे तो ले सकते हैं। हमारे पोर्टफोलियो में ऑलरेडी हमने हमारा वेट बढ़ा दिया आईटी में। देखेंगे आप जब सितंबर के हमारे पोर्टफोलियो डिक्लेयर होगा, अगस्त में तो देख लिया था आपने। तो ये सब जो है जहां पे आपको दिख रहा है कि वैल्यूएशंस रीजनेबल है आज की तारीख में, in the sense growth rate के रख के रीजनेबल है, मतलब आपके ग्रोथ रेट अच्छे होंगे तो आप थोड़ा सा हाई वैल्यूएशन दे सकते हैं, लेकिन ग्रोथ रेट अगर जो नहीं है तो जैसे एफएमसीजी केस में सत्तर अस्सी पी पे ग्रोथ रेट नौ दस टका, हमें नहीं लगता कि वहां पे ऐसा कुछ एक्साइटिंग हो रहा है। तो सामने आपके आईटी है जहां पे return ratios are similar to FMCG, growth rates FMCG से ज्यादा हैं और वैल्यूएशन जो हैं वो एफएमसीजी से आधे से कम है। सो ये हमें अच्छा लगता है।
ऑल राइट, तो ये कुछ सेक्टर्स है जहाँ पे आपको नज़र रखनी है। पर।